जौनपुर चिले के रामपुर विकास खंड के कोटिगाँ इस्थित कमपोजिट विद्याले में अध्यापको ने लगाया पीपल का पेड़ अध्यापको ने बताया कि पीपल का पेड़ पर्यावरन को आक्सीजन प्रदान करता है इसलिए प्रकृति की सुरच्छा के लिए विरिच्छा रोपड करना बहुत ही जरूरी है हाँ अर्चावे बताए आज आपने विद्याले में विरिच्छा रोपड का कार्य पूरा की हैं इससे आप गाउं आशियों को क्या संदेश देना चाहते हैं हाँ आज कमपोजिट विद्याले कोटी गाउं में पीपल का विरिच्छ लगाया गया वह इसलिए लगाया गया पूरे स्टाफ ने मिल कर सहयों किया एक जगह से हम लोग पेड उखाडे इसके बाद गड़ा खोदा गया खाट डाली गई इसके बाद जो है जब लग गया विरिच्छ इसके बाद पानी भी दिया गया तो हम लोग लागडाउन में ये चीज देखे कि लोग आक्सीजन के सिलेंडर किलोमीटरों से धो रहे हैं कई दो-दो-सो किलोमीटर से लेके आ रहे हैं तो इससे बढ़िया है कि प्रकृति का समवर्धन किया जाए और विरिच्छ लगाए जाएं इस उदेश से गाओं वालों को और हमारे हाँ जो छात पढ़ते उनको ये संदेश देना है कि सभी विरिच्छ की रक्षा करें एक विरिच्छ पांच पुत्रों के समान है इसलिए पीपल के विरिच्छ लगाए गए आगे बर्गत के लगेंगे नीम के लगेंगे पर ये कारित्रम लगातार चलता रहेगा हमारे विद्या लें